वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर पांजविच त्वादा सार्यांदा स्वागत है मैं अर्शंदरपाल को और आजदा देले पाठ नंबर वी लेके हाजर हां चलो चल दे हां नमा पाठ सिख दे हां साड़ा आजदा पाठ है पंजाबी ट्रडिशंस ते विच असी गुरुदा लंगर सिखांगे आज सो इस तो पहला असी गुरु ग्राण सहब जी बारे सिख्या फेर असी इकडा परशाद दी महतता सिखी कडा परशाद दी हिस्ट्री सिखी ते उस्ते नाल ही असी कडा परशाद बनान दी रैसिपी भी सिखी सी बच्यों तानो याद होएगा सो आज असी उस तो अगे जाके गुरु दा लंगर दिगाल कर देयां सब्तो पहला हमेशा दी तरह असी वोकेबलरी वर्ड सिख देया हुना दे मतलब सिख देया तान जो सानू पाठ सिखना जिडा है सौखा हो जानदा है सब्तो पहला वर्ड है सादे को ले सिखाई जां सिखाया इस ताट सोचया थाट ख्वाई फैड जिस्राँ खाना खोना सिकन देया so khwai, jidaan khwaiya, jaan khwai, right, so it's fed, fayde wala sodha, profitable trade, udon tohi, since then, pukhe, hungry, kirtkarni, work honestly, aam, common, ravich, on the way, khwana, to feed, means it's past tense, khwana is like to feed, right, so kita janda is done, shayad, perhaps, be kare, homeless, taan hi, that's why, grieve lokandi, poor peoples, vandke chakna, to share, khas, special, kharchke, spent. गुरु नानक देवजी ने सिख्खानू किर्थ करनी सिखाई, उन्नाने सिख्खानू वण्ड के छक्णा सिखाया, एक वारी गुरु नानक देवजी नू उन्ना देपिता जी ने वीर पैदिते, उन्नाने केहा, नानक जी, जाके कोई फाइदेवाला सौधा करो, रा विच गुरु नानक देवजी ने कुछ पुखे सादू देखे, उन्नाने सोचया, पुखे लोकानू खाना ख्वाना ठीक सौधा है, इस सौधेदाल सादू आदा फाइदा है, उन्नाने सारे पैसे खर्च के पुखे सादू आनू रोटी खवाई, शायद उदो तो ही रुदालंगर शुरू हो गया, सो बच्चेव तो आनू पता है, गुरु नानक देवजी दे सुनेरी असूल किया, मैं थोड़ी जेते हो गाल करने चावांगी, गुरु नानक देवजी ने सानू तेन सुनेरी असूल देते, गोल्डन रूल्स, गुरु नानक साहब दे, ओ केड़े हलां, नाम जपना, किर्द करना ते वांड के छकना, सो अथे सी गालकारे यां किर्द करन दी ते जीडा प्राफटेबल ट्रेड जेडा Гुरुष्चाहिब दे कीता, सच्चा सौधा क्यालो जा, फाइदेवाला सौधा जीडा, ओनानो लगया, वांड के छकना, त उनाने पुखे सादुआनू जिड़ा पोजन्श काया सी, सो ओधों तो इन लंगर गुरूदा लंगर शिरू हो गया। ता इस तरह फील हुन्दा है कि असी सब एक परवार दे मेंबर हां ते सादी एक वड़ीर सोई जा किचन है। पर सिख पुखे अते गरीब लोकान दी लंगर नाल सेवा कर दे हन। जिथे वी गुरूदारे हन उत्थे गरीब अते बे करे लोकानू सिख लंगर शिकान दे हन। खालसा एड एक सिख संस्दा है जो के दुनिया विच किते भी हाड आए होन, टॉरनेडो आए होन, जा लड़ाई हो रही होवे, उत्थे जाके लोकानू लंगर शिकान दी है। ओकें देहन, no hunger with langar. People all over the world are noticing who Sikhs are because of the langar tradition and the services they provide. They spend thousands of dollars each week to feed hundreds and thousands of hungry and homeless people. So, जिस्तरा बच्चों आजकल तानों बहुत आनों पता हुएगा कि आजकल किसान संगरश चल रहा है, उत्थे भी खालसा एड वाले गए होई, जित्थे किसान जेडे फार्मर्स है कि अपने राइट्स वास्ते आके, जिड़ा पीसफुल प्रोटेस्ट का रहे हैं, उत्थे लखादी किंती विच लोग बैठे हैं, उत्थे भी खालसा एड ने जाके लंगर लगाए हैं, उनने सिर्फ बोजन जे लंगर ने लगाए, उननने होर ज़रूरी चीज़ां सर्दी दे मौसम वेच जड़ियां वर्तियां जानवालीयां, जिस्वरा बूट जराबा, गरम कंबल, जिस्वरा रोज़ियां चीज़ां, तेल, जिस्वरा शैंपू, छोटियां चीज़ां, बहुत कोछ उनने लंगर लगाया वेया, उथे उनने खाल्सा मॉल बना दिती हुईया, एक ते ऐसरा करके, मतलब जड़ा गुरुदा लंगर जड़ी जरूरतनी चीज हम दिया है, पुखेनों पोजन्श कोना, ते जड़ी जड़ी जरूरत होवे, उन्हों प्रवाइड करनी एहे सिख अपना फर्ज समलते हैं, सो खाल्सा एड बहुत ही अच्छा काम कर रहा, गुरुदा कोई भी सिख जित्थे भी, उन्हों मौका मिल दा है, उथे हो कोशिश कर देने, कि उथे ना कुछ भी कुम्यूनिटी वास्ते अच्छा किता जावे, तो आज होन असी एह लंगर बारे सिख या, गुरुदा लंगर, तो आनो बहुत है अनो पता सी संडे जाने या, खाल सा स्कूल जाने या, गुरुद्वारा साहिब जाने या, ओथे जाके असी लंगर शाक देना, तो अड़े विचो बहुत जाने सेवा भी कर दे होनगे, पर लेसं दियां, पहला तुसी लेसं पढ़ना, find all the vocabulary words in this essay and circle them, right, so जड़े एह vocabulary words है गया, तो मैं हमेशा केनी मिनी जे तो आनो कोई होर शब्द भी आखा लगदा है, तुसी अनो भी सर्कल कार लो, तो तुसी अपने टीचर नो पुछना जरूर, ठीट, सोंवर कार्दा का लंगर कदो शुरू होया, when did the tradition of langar begin, right, so तुसी पाठ पड़ोगे, तानो देविचो पता लग जाएगा, साथे पहले गुरु नानक देवजी, पहले गुरु सहब, उना ने सानो की की सिख्या दिती है, उना देविचो तानो आंसर मिलेगा, ठीक, लंगर बनान वेले की की लंगर, right, so how we made langar, so असी पाठ देविचो सिखांगे, असी पाठ कर देया, नाम सिमरन कर देया, right, so तुसी पंप्लीट संटेंस देविच आंसर लिखोगे, ठीक, जाद असी लंगर शाक्रे हुंदे हां, ता किस तरा फील हुंदा है, जा मैसूस हुंदा है, है ना, so तुस तुसी किस तरा मैसूस कर देया, जदो तुसी, when we are partaking langar, how do you, how do we feel, right, so सिख पुखे ते ग्रीब लोकानी सेवा के मैं कर देहां, right, how do सिख सर्व थांग्री और पूर पीपल, संस्थामा जडियां ऐस तरह दी सेवा कर दियाने, तुसी लिख सक देहो, मंगलवार करदा काम, एक एक्टिविटी सादे हर लेसन विछ हुंदी है, वाका दे दो हिस्यान आपस विच जोड के पूरे वाक बनाओ, दो पार्ट है गया, तो अडिको ले, so अदे विचे तु आपस खना होंदगा, थिक है, so तुसी लभके लिखना है थे, लंगर बनाओं वेले, असी की कर देयां, ठीक है, so ओ दी तुसी अधर देखोगे, अंसर देखे लिखे होई निया, उना छो तुसी लभके अंसर मैच करोगे, लंगर शकॉन तो पहला की किता जानदा है, थिक गुरु नानक देव जी ने सिखा नू की सिखाया, पुखे लोका नू खाना खुवाना, की है, तो आदे अनुसार, ठीक है, what you think, सो तुसी इदरों आंसर पढ़ना, ते जो ता नू लगे, ठीक आंसर तुसी होते ना मैच करना, ठीक, सो असी अग्या चांदे या, बुद्ध वार कारदा काम, शब्दानो मतलब नाल जोड़ो, ठीक है, शब्द जड़े हागे, ए, उनना दे मतलब, मीनिंग ए हागे, connect the words with their meaning, सो सादे कोले पंजाबी वर्ड हैगा, सिखाई, जा सिखाया, ठीक है, सखाउना is to teach, राइट, सो सानो, गुरु सादे की गाल सिखाई, या केडिया अंगला सिखाईया, राइट, की कुछ सिखाया, कुछ चंगा सिखाया जड़ा, ओसी, इदर मतलब उतलब के, तुसी मैच करोगे, पेज्या, ख्वाई, आम, उदों तो ही, पुखे, बनौना, कीता जान्दा, जदों, उदों, अपनी जिन्दगी, शायद, घरीब, बेकरे, यह वर्ड्स ने, इनदे मतलब उतल, तुसी अनल मैच करोगे, वीरवार का अर्दा का, सेट था टाइमर, रेट इस ऐसे, how many minutes did it take, तुसी हार लेसंच कर दे हो, के तुसी किस तरह पढ़ सक रहे हो, तुसी पहला तो बैटर पढ़ दे हो, अच्छा पढ़ रहे हो, तुसी रिकॉर्ड कर दे जाना, and you will feel very good, जब तुनों लगेगा, के तुसी अच्छा पढ़ पारे हो, पहला ना लो, copy गुर्मुखी नंबर्स and Punjabi words in the table below, so तुसी नंबर्स ने एक की नंबर हैगा, तुसी नंबर जड़ेया याद हो जानगे, एक तुसी नंबर याद हो जानगे, दुर जद तुनों लिखने भी आ जानगे, ठीक है जी, so आज एना ही, तुसी सारिया एक्टिविटीज अच्छी तरह करो, चंगी तरह करदा काम करो, ते पाठनों दुबारा सुनना, ते नाल नाल पढ़ना भी, ठीक है जी, so असी होन इत्थे ही फते बलांदे हा, वाइगुर जी का खाल सा, वाइगुर जी की फते,